आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में बोला है कि अगर barometer जो है हमारा, अगर उसमें मरकरी की जगह क्या यूज किया जाए, वाटर यूज किया जाए, तो उसकी जो कॉलम होगी उसकी कितनी हाइट हमें क्या होगी, मतलब उसकी कितनी हाइट चाहिए हमें, ये हमें क्या करना है, फाइंड करना है। जनरली barometer जो होता है उसमें मरकरी का जो होता है वो कितना चढ़ता है, 76 एम एम, सेवेंटी सिक्स सेंटीमीटर या हाँ इतना यूज होता है। तो लेट्स डू दिस, इसको सिंप्लीफाई करते हैं। तो मैनोमीटर में जो प्रेशर होता है, सॉरी barometer में, वो क्या होता है, पी की जो वैल्यू होती है रो जी एच के इक्वल होती है। ओके, तो प्रेशर क्या होगा, इक्वल होगा दोनों जो पॉइंट चूज करेंगे। तो रो जी एच, यहाँ पे ये रो किसके लिए होगा, एच जी, ये क्या होगा, rho of water into G into H. Okay, ये एच ऑफ मरकरी हो गया और ये एच ऑफ वाटर हो गया। हमें एच ही क्या करना है, कैलकुलेट करना है। जी से जी क्या होगा, कैंसिल हो जाएगा। वैल्यूज पुट करते हैं। मरकरी की वैल्यू कितनी होती है, 13.6 इंटू एच की वैल्यू उसने दे रखा है कितना है, 76 is equals to rho of water 1 into H. इस वैल्यू को मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो यहाँ से एच की जो वैल्यू आएगी ये आएगी, ये आएगा one zero one thousand thirty three point six centimetre. तो अगर barometer में हम लोग मरकरी की जगह वाटर यूज करेंगे तो उसकी हाइट कितनी राइज हो जाएगी, 1033.6 सेंटीमीटर, जो कि कुछ ज़्यादा ही इनफ है, बहुत ज़्यादा लार्ज वैल्यू ये हो गई, इतना बड़ा कॉलम नहीं बना, मतलब बनाना क्या, इतना मतलब वो क्या होगा, लेवल हाई जाएगा। ओके, तो डेंसिटी आप देख सकते हैं कितना डिफरेंस होता है दोनों में।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।